हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टुट चीवन का सत्य में दोस्तों, आप सभी को हमारी तरफ से बसंद पंचमी की हार्दिक शुब कामना है क्या आप जानते हैं बसंद पंचमी को मनाने की शुरुआत कैसे हुई थी अगर नहीं जानते हैं तो इसे जानने के लिए हमारी वीडियो को अंतक जरूर देखें वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शियर कीजिए और कोमेंट बोक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूले तो आएए वीडियो शुरू करते हैं बसंत पंच्मी हिंदू धरम के सबसे खास तेखारों में से एक है इस दिन बिद्या की देवी माता सरस्वती जी की पूजा की जाती है ये तेखार माग महीने के शुकल पक्ष की पंच्मी तिथी को मनाया जाता है हिंदू परंपराओं के अनुसार पूरे वर्ष को 6 रितूं में बांटा गया है जिसमें बसंत को सभी रितूं का राजा कहा जाता है जिस दिन से बसंत रितू की शुरुवात होती है उस दिन को बसंत पंच्मी के परव के रूप में मनाया जाता है इस साल बसंद पंचमी 14 फरवरी 2024 यानि की आज मनाई जाएगी धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन माता सहस्वती प्रकट हुई थी इसलिए इस दिन बसंद पंचमी के दिन सहस्वती माता की विशेश पूजा का आयोजन किया जाता है मा सहस्वती को बिद्या एवं बुद्धी की देवी माना जाता है तो अब जानते हैं कैसे हुई थी बसंद पंचमी को मनाने की शुरुआत हिंदू पुराणिक कथाओं के अनुसार भगवान ब्रह्मान ने इसी दिन ब्रह्मान का निर्मान किया था रिष्टी की रशना करके जब उन्होंने संसार में देखा तो उन्हें चारो और सुनसान दिखाई दिया बातावरन बिल्कुल शांत लगा तब ब्रह्मा जी ने भगवान बिश्नु जी की अनुमती लेकर अपने कमंडल से प्रित्वी पर जल छड़का जल शिड़कने के बाद देवी के हाथ में बीणा लिये प्रकट हुई मा सरस्वती बसंत पंचमी के तियोहार को हर राज्य में अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है इस दिन लोग पीले वस्तर धारन कर मा सरस्वती की बिधी पूर्वक पूजा करते हैं मान्यता नुसार पीला रंग सुक समरिदी और उर्जा का परतीक माना जाता है पीले रंग को मा सरस्वती का प्रिय रंग भी कहा जाता है पीले फूलों को मा पर अर्पित किया जाता है और पीले रंग के चावल का माता को भोग लगाया जाता है इसे देन पतंग उड़ाने की खास परंपरा काफी लंबे समय से चली आ रही है बसंत रितु के आने के साथ फसलों पर भी हरे और पीडे फूल खिलते हैं इसकी खुशी लोग पतंग उड़ाकर जाहिर करते हैं मा के प्रकट उच्सब को पूरे देश में धूमधाम के साथ मनाया जाता है ये नब स्रीजन का संकेतक पर्व है ये नब उर्जा के संचार के पर्व है हर हर महादेव करता है